जय श्री राम भक्तों, मैं अजय महाराज। आज का विषय है देवी कुलदेवी के रुष्ट होने पर यह गंध आती है घर में। आज का यह विषय आपके लिए अत्यंत उपयोगी सिद्ध होगा। मेरा आपसे अनुरोध है, कृपया आप अपने इस प्रिय चैनल adventures of cosmic energies को शेयर करें, लाइक करें और अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब अवश्य करें और आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए ऑल बेल आइकन के बटन को भी दबाएँ। देखिए, हर घर की गंध एवं ऊर्जा अलग अलग प्रकार की होती है। चाहे कोई एक बिल्डर एक ही प्रकार के कई भवन बनाए, 20-25 भवन ए, एक ही डिजाइन के, एक ही तरीके के बनाए, परंतु फिर भी उन नए भवनों में प्रत्येक घर की गंध अलग अलग होती है। ऐसा क्यों होता है? इसके पीछे उस घर में या उस घर की जमीन में पाए जाने वाले अवयव एवं उसमें क्या अच्छी या बुरी चीजें गड़ी हुई हैं, उसकी सकारात्मक और नकारात्मक ऊर्जा के हिसाब से एक ही प्रकार के घरों की smell या बदबू अलग-अलग होती है। इसी प्रकार से जो पुराने घर होते हैं जिनमें लोग वाग रह रहे हैं, उनमें भी एक विशेष प्रकार की गंध पाई जाती है और वो गंध उस घर के जमीन और सकारात्मक और नकारात्मक ऊर्जा पर निर्भर करती है एवं उस घर में रहने वाले लोगों के क्रियाकलाप पर भी काफी निर्भर करती है कि उस घर में किस प्रकार की गंध आ रही है। अगर उदाहरण के तौर पर किसी घर में कोई सिद्ध पुरुष अगर कुछ दिन निवास कर ले तो उस घर की ऊर्जा काफी सकारात्मक हो जाती है एवं उस घर में जो गंध आएगी वो एक अच्छी गंध आएगी। इसके विपरीत किसी घर में अगर नशा इत्यादि किया जाता है, दुष्कर्म किए जाते हैं, झूठ बोला जाता है, पापाचार किए जाते हैं, तो उस घर में नकारात्मक शक्तियां अधिक होने की वजह से एक विशेष प्रकार की दुर्गंध आएगी।
और ये दुर्गंध घर में रहने वाले लोगों को महसूस नहीं होती है। जब कोई व्यक्ति या रहने वाला व्यक्ति भी जब बाहर से उस घर में प्रवेश करता है तो प्रवेश करते समय विशेष तौर पर उस घर में, उस कमरे में गंध का होना महसूस होता है। प्राय देखा तो यह भी गया है कि एक ही घर में अलग अलग कमरों में अलग अलग कक्षों में अलग अलग प्रकार की बदबू भी पाई जाती है। ये भी इस बात पर निर्भर करती है कि उन कक्षों की नीचे ज़मीन में कितनी सकारात्मक और नकारात्मक ऊर्जा है और उन कक्षों में रहने वाला व्यक्ति अपने जीवन में किस प्रकार के कृत्य करता है, क्या खाता पीता है, क्या उसके कर्म हैं, उसके हिसाब से सकारात्मक या नकारात्मक ऊर्जा होने की वजह से प्रत्येक कक्ष की बदबू भी अलग अलग हो सकती है। आज हम आपको इस वीडियो में ये बताने जा रहे हैं कि अगर आपके घर की देवी या कुलदेवी आपसे रुष्ट है तो आपके घर में किस प्रकार की गंध महसूस होगी। अगर आपके घर में सीलन की बदबू आती है या गीले कपड़ों की बदबू आती है तो ये इस बात का एक स्पष्ट संकेत है कि आपकी देवी या कुलदेवी आपसे रुष्ट हैं। ऐसे घर में अत्यधिक नींद आती है एवं रहने वाले लोगों को आलस और सुस्ती आती है। किसी कार्य में मन नहीं लगता है। अनेक घर के अनेक सदस्य अकारण बीमार पड़ते हैं। घर की उन्नति रुकने लगती है। आय स्थिर हो जाती है। अगर ये सब हो रहा है तो आप यकीन मानिए कि आपकी देवी या कुलदेवी आपसे रुष्ट हैं। ये क्यों होता है?
इसके पीछे प्रमुख वजह काफी दिनों से आपने अपनी देवी या कुलदेवी की पूजा नहीं की या उनको भोग नहीं अर्पित किया या कोई उनकी मनौती मानी थी जो पूरी हो गई, परंतु आपने उसको मनौती को पूरा नहीं किया। इस वजह से आपकी देवी व कुलदेवी आपसे रुष्ट हो जाती हैं और इस प्रकार की गंध महसूस होती है। वो अपना आशीर्वाद एवं रक्षा कवच आपके घर से हटा लेती हैं, जिसकी वजह से आपके घर में नकारात्मक शक्तियों का वास होना शुरू हो जाता है। इन नकारात्मक शक्तियों की वजह से आपके घर में इस प्रकार की गंध आना प्रारंभ हो जाती है। अगर किसी के घर में गोबर या सड़े गोबर की बदबू आती है तो ये इस बात का संकेत है कि आपके पितृ या आपके पितृदेव आपसे नाराज हैं, कुपित हैं। यहाँ भी आपको अनेकों कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा। घर के सारे मंगल कार्य रुक जाएंगे, संतान उत्पत्ति में दिक्कत आएगी, धन अर्जन करने में भी दिक्कत आएगी। और अगर आपके घर में आपको कोई परछाई चलती हुई महसूस होती है या किसी के होने का आवाज होता है या कुछ चलने की आवाज आती है, तो ये इस बात का संकेत है कि आपके घर में प्रेत बाधा है, जिसका निराकरण आपको जल्द से जल्द किसी योग्य गुरु से या महाराज से करा लेना चाहिए। अन्यथा आपके घर में अनेकों प्रकार की परेशानियां एवं कष्ट आने प्रारंभ हो जाएंगे और आपका जीवन अत्यंत दुखित हो जाएगा। आज हम इस वीडियो को यही समाप्त करना चाहेंगे। गंध के विषय में अनेकों जानकारियां हैं जो हम आपको आगे आने वाली वीडियोस में बताएंगे। कृपया इसको अन्यथा ना लें, इस पर आप ध्यान दें एवं इसका उपचार कराएं। आज का ये वीडियो हम यहीं समाप्त करना चाहेंगे। जय श्री राम।